Hey guys welcome to my channel और ये full vlog है मम्मी जी के बर्थडे का और आज है मम्मी जी का बर्थडे तो मम्मी जी का बर्थडे मनाने के लिए हम तैयार हो गए हैं। हमने छोटा सा केक मंगाया है और हमने अपनी पूरी फैमिली के साथ हम ये बर्थडे सेलिब्रेट करने वाले हैं। लेकिन ये जो बर्थडे हम सेलिब्रेट कर रहे थे, मुझे नहीं पता था कि इतना ज़्यादा इमोशनल सभी लोग हो जाएँगे और सब लोग बहुत ज़्यादा रोएँगे फूट फूट कर। ये मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था। आ, वैसे तो ऐसा कोई सोचता नहीं है, सोचा था खुशी का माहौल है और इन्जॉय करेंगे क्योंकि मम्मी जी बहुत ज़्यादा बीमार हैं। जैसे आप सबको पता है कि सब जानते ही हैं कि वो बीमार हैं और उनका ट्रीटमेंट चल रहा है दिल्ली फोर्टिस में और उनका भी ऑपरेशन हुआ था ट्यूमर का और बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए सब लोग। हम लोग भी इतना फूट फूट के रोने लगे कि हमें बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था। तो अभी मम्मी जी के लिए मुझे समझ नहीं आया था कि मुझे गिफ्ट क्या देना है, तो मैंने लिया था मम्मी जी को एक स्टोल और मैंने कहा वो स्टोल मैं उनको डालूँगी और कुछ पिक्स ले लूँगी। लेकिन पिक्स ज़्यादा नहीं खिंच पाई तो हमने आ, क्या बोलते हैं वीडियो ही बना लिए थे। और ये हैं पापा जी और मम्मी जी को पापा जी को मैंने पहली बार ज़िंदगी में इतना रोते हुए देखा। मम्मी जी पापा जी को हक करते हुए रोई और मेरे हस्बैंड अवनीत जी बहुत ज़्यादा रोए, भैया भाभी मैं खुद इतना ज़्यादा रोई हूँ कि मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा था। मम्मी जी मुझे पकड़ के बहुत रोई बहुत रोई। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, subscribe करो मेरे चैनल को। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आप लोगों को ढेर सारा प्यार।
फिर हमने सोचा कि कुछ पिक्स ली थी जो पिक्चर्स, तो वो इसमें डाल दी हैं क्योंकि ये बहुत ही ब्यूटीफुल यादें होती हैं। कहते हैं ना कि इंसान रहे ना रहे उसकी यादें हमेशा रहती हैं। तो ये यादें हमने कैप्चर की हैं अपने ब्लॉग में, अपने वीडियोस में, अपने चैनल पर डाल रखी हैं। तो हम इनको हमेशा देखते रहेंगे और ऐसे ही इनको खूबसूरत तरीके से बस निहारते रहेंगे। और मैं आशा करती हूँ कि मम्मी जी को मेरी उम्र लग जाए और उनको जितनी ज़िंदगी चाहिए उतनी उनको पूरी ज़िंदगी मिले। वो जीना चाहती हैं, वो खोना चाहती हैं, उन्हें बहुत अच्छा लगता है घूमना फिरना, खुश रहना। तो बस यही दुआ करती हूँ कि सब खुश रहें और हमारा फैमिली ऐसे ही रहे हमेशा। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।